दोस्तों, आपके अपने चैनल द एग्जाम टाइम्स में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, जो भी कैंडिडेट Bihar Police का एग्ज़ाम का तैयारी कर रहे हैं या फिर इस फील्ड में जाना चाहते हैं, उन लोगों के लिए बहुत बड़ी अपडेट है। यहाँ पर आप लोगों का वैकेंसी के रिगार्डिंग अपडेट देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ पर पचहत्तर हज़ार प्लस वैकेंसी यहाँ पर आप लोगों का आने का उम्मीद है। इससे प्लस ही रहेगा जब तक एडवर्टाइजमेंट आएगा तो इससे ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन इतना का ब्यौरा वहाँ पर पुलिस मुख्यालय में भेजा जा चुका है। तो ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ी अपडेट रहने वाली है। किस विभाग में कितना वैकेंसी रहेगा, जैसे कि आपका किस पोस्ट के लिए, तो जैसे कि आपको Daroga का हो गया उसमें कितना रहेगा और यहाँ पर हवलदार का कितना रहेगा, ये सभी चीज़ हम इसमें देखेंगे। SI का कितना पोस्ट रहने वाला है, तो कितने पोस्ट पर एग्जाम होगा, कितने पोस्ट के लिए, तो इन सभी चीज़ों को हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो यदि आप इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे इससे रिलेटेड कोई भी अपडेट आएगा आपको Bihar Police से रिगार्डिंग, आपको एडवर्टाइजमेंट या फिर जब निकलेगा तो आपको यहाँ पर अपडेट देखने के लिए मिल जाएगा कि कब से आपका फॉर्म फिलअप हो रहा है, क्या उसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, क्या उसमें हर एक डिटेल को आपको डिस्कस करके बता दिया जाएगा कि क्या क्या रहने वाला है। तो ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ी अपडेट रहने वाली है। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि इसमें क्या बोला गया है, चलिए हम इसे देखते हैं। और यहाँ पर आपको मेडिकल वाले स्टूडेंट हैं उन लोगों के लिए भी यहाँ पर अपडेट है कि जैसे कि राज्य के मेडिकल कॉलेजों में नौ हज़ार पदों पर आपका बहाली शुरू हो चुकी की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। पीएमसीएच में आपका दो सौ उनतीस पदों पर नियुक्ति होगी। तो इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं कि समस्तीपुर व पूर्णिया मेडिकल कॉलेज में आठ सौ छियालीस पदों पर यहाँ पर ये स्वीकृति दे दिया गया है। तो इन सभी पदों पर होने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये रिजल्ट जारी हुआ है, इसके रिगार्डिंग ये दिया गया है। तो चलिए हम इसे विस्तार से देखते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले यदि आप द एग्जाम टाइम्स को ऑफिशियल Youtube Channel पर हैं तो ये आप द एग्जाम टाइम्स का ये ऑफिशियल Telegram चैनल है। तो यहाँ पर भी आपका काफ़ी सारे स्टूडेंट यहाँ पर जुड़े हुए हैं। यदि आप इससे जुड़ना चाहते हैं तो इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाइए, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन नीचे दिया गया है उस पर क्लिक करिए, वहाँ पर आपको इसका लिंक पिन कर दिया गया है, या फिर इसके डिस्क्रिप्शन में जाइएगा तो वहाँ पर भी लिंक दिया गया है। तो आप दोनों जगह से आकर कहीं से भी डायरेक्ट यहाँ पर जुड़ सकते हैं। तो यहाँ पर आपका 1200 प्लस स्टूडेंट यहाँ पर कनेक्ट हैं इस ग्रुप में, तो आप लोग यहाँ पर जुड़ सकते हैं एवं चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आगे हम वीडियो में देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि इसमें क्या बोला गया है, ये आपका न्यूज़ में यहाँ पर आप देखते हैं। और ये जो आपको वैकेंसी निकलने का उम्मीद है ये आपको जनवरी में निकलने का उम्मीद है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यहाँ इसमें क्या कुछ बोला गया है। तो यहाँ पर बोला गया है कि अगले साल 2023 में पुलिस महकमा में पचहत्तर हज़ार पदों पर बहाली होगी। सिपाही से लेकर Daroga और विभिन्न संवर्गों की बहाली की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। इसको लेकर शुक्रवार को पुलिस मुख्यालय यहाँ पर देख सकते हैं कि बैठक हुई है। इसमें पचहत्तर हज़ार पदों को सृजनित करने की प्रक्रिया को मंजूरी दी गई है। और यहाँ पर आप लोगों के लिए ये भी अपडेट है कि इसमें जो होगा, इसमें कुछ पद जो परसेंट रहते हैं वो आपको प्रमोशन के थ्रू भी लिए जाएंगे। तो कई सारे जो पहले से वर्क कर रहे हैं तो उनको प्रमोशन के थ्रू वहाँ पर आगे प्रमोट किया जाएगा। तो उसके थ्रू भी यहाँ पर पद को भरा जाएगा। तो यहाँ पर आगे बोला गया है कि इतनी बड़ी संख्या में पुलिस की बहाली के बाद ट्रेनिंग सेंटर में रहने की व्यवस्था, अन्य आधारभूत संरचना संसाधन को लेकर तैयारी शुरू कर दी गई है। इसके लिए प्रत्येक जिले में भू संपदा कोषांग हो गया, उसमें गठन यहाँ पर किया गया है। डीजीपी एस के सिंघल ने इस प्रस्ताव पर अपनी सहमति दे दी गई है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये सहमति वहाँ पर दे दिया गया है। यहाँ पर अब आगे का प्रोसेस किया जाएगा। तो यहाँ पर डीजीपी एस के सिंघल की अध्यक्षता में हुई बैठक में आवश्यक आधारभूत निर्माण कार्य भविष्य में पुलिस बलों की संख्या में वृद्धि होने पर उनके आवासन यानी कि रहने या फिर उस उनके जो भी अकोमोडेशन का होता है वो व्यवस्था, भवन एवं भवनों के निर्माण के लिए भूमि की उपलब्धता तथा पूर्व में पुलिस विभाग के पास उपलब्ध भू संपदा के संरक्षण को लेकर सुझाव दिए गए हैं। यहाँ पर महिला कर्मियों की सुविधा के लिए शौचालय की स्थिति बेहतर बनाने के लिए कहा गया। तो ये बहुत अच्छी खबर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ए डीजी जितेंद्र सिंह गंगवार ने जिले में एसपी को भू संपदा कोषांग गठन करने का भी सुझाव दिया है। तो कई सारे यहाँ पर जो होगा नए पद भी सृजित होंगे, कई सारे विभाग हैं जो नया वहाँ पर गठन किया जाएगा तो उसमें भी रिक्वायरमेंट बढ़ेगा, तो वहाँ पर भी आपको वहाँ पर इसके थ्रू बहाली किया जाएगा, उसमें पदोन्नति किया जाएगा। बहुत सारे जो वहाँ पर काम कर रहे हैं उनको पदोन्नति के द्वारा भी वहाँ पर भेजा जाएगा और नए जो भी कैंडिडेट जाएंगे उनको वहाँ पर दिया जाएगा, पोस्टिंग किया जाएगा। आगे यहाँ पर बोला गया है कि पुलिस मुख्यालय का आधुनिकीकरण प्रभाग इसकी नियमित निगरानी करेगा। तो यहाँ पर आगे आप देख सकते हैं कि आगे हम इसमें देखेंगे कि दरोगा और किस किस पोस्ट के लिए कितने वैकेंसी यहाँ पर आएंगे। तो यहाँ पर पहले हम इसको देख लेते हैं। कुछ साल में Bihar Police में होंगे दो लाख चार हज़ार पुलिसकर्मी हो जाएंगे Bihar Police में, इसके बारे में बोला गया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सोलह नवंबर को मैदान गांधी मैदान से एक साथ दस हज़ार चार सौ उनसठ पुलिसकर्मियों को नियुक्ति पत्र देने के साथ ही पुलिस में आने वाले दिनों में करीब एक लाख पदों पर बहाली की नींव रख दी थी। तो ये होगा गांधी मैदान यहाँ पर होगा, तो उसको देख लीजिएगा। करीब बारह करोड़ की आबादी वाले राज्य के लिए प्रति एक लाख आबादी पर एक सौ सत्तर पुलिसकर्मी के मानक की घोषणा की थी। इस मानक पूरा करने के लिए Bihar Police में दो दो लाख चार हज़ार पुलिसकर्मियों की जरूरत है। वर्तमान में करीब एक लाख आठ हज़ार पुलिसकर्मी हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसको जो पूरा करने के लिए दो लाख चार हज़ार पुलिसकर्मी की यहाँ पर जरूरत है, लेकिन अभी जो काम कर रहे हैं वर्तमान में वो एक लाख आठ हज़ार पुलिसकर्मी काम कर रहे हैं। तो इसको लेकर उसको फिल किया जाएगा, जो भी यहाँ पर रिक्वायरमेंट है उसको पूरा किया जाएगा, उस पर वैकेंसी जल्द से जल्द आपको जनवरी में देखने के लिए मिल जाएगा। तो आगे यहाँ पर देख सकते हैं कि अब किस विभाग में कितने वैकेंसी यहाँ पर रहने वाले हैं, तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहले दिसंबर या जनवरी महीने में सिपाही के रिक्त पैंसठ सौ पदों पर बहाली से शुरू होगी शुरुआत। तो पहले जो होगा वो आपको सिपाही के पैंसठ सौ पद निकलेंगे, उस पर बहाली किया जाएगा। उसके बाद आगे किया जाएगा। सिपाही से दरोगा तक के विभिन्न स्तरों के चौहत्तर हज़ार पदों के सृजन का काम जारी है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तेईस हज़ार के करीब दरोगा और पैंतीस हज़ार सिपाही के नए पद सृजित किए जाएंगे राज्य में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत बड़ी वैकेंसी, बहुत बड़ी अपडेट आप लोगों के लिए है कि यहाँ पर दरोगा के पद तेईस हज़ार यहाँ पर आपको निकलने वाला है। तो यहाँ पर जो भी कैंडिडेट तैयारी कर रहे हैं उनको और भी जोर शोर से लग जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सारा डाटा यहाँ पर दिया गया है कि सृजित होने वाले पद कितने हैं। तो दरोगा का आपको बताया गया है कि ये आपको तेईस हज़ार रहेगा, ASI का आपका अठारह सौ पद यहाँ पर रहेगा, हवलदार का चार हज़ार पद, सिपाही का पैंतीस हज़ार पद और चालक सिपाही जो रहते हैं उनका नौ हज़ार पद रहेगा। और यहाँ पर इससे इंक्रीज भी हो सकता है, जब एडवर्टाइजमेंट आएगा तो उसमें बता दिया जाएगा। वैसे एडवर्टाइजमेंट आने के बाद भी अगर कोई पद रहता है बाद में बढ़ता घटता रहता है, तो इसके लिए कोई भी अपडेट वैसा आएगा तो आपको द एग्जाम टाइम्स को ऑफिशियल Youtube Channel पर देखने के लिए मिल ही जाएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि आगे की कोई भी अपडेट आएगा तो आपको सबसे पहले देखने के लिए मिल जाएगा। इसमें आगे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बोला गया है कि जो चौहत्तर हज़ार पद के सृजन की कार्रवाई जारी है, इनमें से आप यहाँ पर देख सकते हैं कि छप्पन हज़ार के आसपास ऐसे पद होंगे जिन्हें सीधी भर्ती से भरा जाएगा। तो यहाँ पर स्पष्ट बोला गया है कि चौहत्तर हज़ार यहाँ पर रिक्वायरमेंट है, जिसमें से आपका जो छप्पन हज़ार है वो आपको Recruitment, जो नया Recruitment निकलेगा उसके थ्रू भरा जाएगा और बाकी जो पद बच जाएगा उसको प्रमोट करके जो पहले से काम कर रहे हैं उनको प्रमोशन के द्वारा उसको फिल किया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आगे बोला गया वहीं दरोगा के सृजित होने वाले आधे पदों के अलावा ASI व हवलदार के पदों को पदोन्नति से भरा जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि उनको प्रमोट करके भरा जाएगा। ASI और हवलदार के पदोन्नति वाले पदों में आते हैं। अफसरों के मुताबिक पदों के सृजन का कार्य अंतिम चरण में है। कागजी कार्रवाई के बाद इसे कैबिनेट की मंजूरी को भेजा जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर जो आपातकालीन सेवा है उसमें आपको यहाँ पर बोला गया है कि पुलिस मुख्यालय के आकलन के मुताबिक आपातकालीन जो यह सेवा पूरा करने राज्य के दो चरणों में लागू होगा। तो दो चरण में यहाँ पर ये फिलअप किया जाएगा जितने भी वैकेंट सीट हैं। यहाँ पर पहले चरण के तहत पटना और राज्य के सभी जिला मुख्यालयों में इसे शुरू कर दिया जाएगा। दोनों चरणों को मिलाकर 20 से बाईस हज़ार पुलिसकर्मी की यहाँ पर ज़रूरत है। नए पदों में यह भी शामिल रहेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि महिलाओं के लिए यहाँ पर बोला गया है कि महिलाओं के लिए भी ज़्यादा अवसर है। बिहार की नौकरियों में महिलाओं को पैंतीस परसेंट आरक्षण है। पुलिस में सिपाही से दरोगा तक की नियुक्ति में भी यह लागू होता है। इसके अतिरिक्त पिछड़ा वर्ग की महिलाओं के लिए पुलिस में तीन प्रतिशत पद पहले से आरक्षित हैं। ऐसे में Bihar Police में बड़े पैमाने पर होने वाली बहाली में महिलाओं को भी ज़्यादा अवसर मिलेगा। तो दोस्तों ये आप लोगों के लिए अभी के लिए अपडेट था। आगे और भी आप लोगों के लिए अपडेट आएगा, जब भी इसका एडवर्टाइजमेंट वगैरह आएगा, फॉर्म कब से फिलअप होगा, क्या एज क्राइटेरिया है, क्या उसको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या उसमें आपको सैलरी वगैरह रहेगा, सभी डिटेल हम लोग जब एडवर्टाइजमेंट आएगा उसमें भी हम लोग देखेंगे। तो यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा आगे के पल पल के अपडेट पाने के लिए Bihar Police से रिगार्डिंग। और आपका अगर कोई भी टेलीग्राम ग्रुप या व्हाट्सएप ग्रुप होगा तो उसमें भी आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ज़्यादा लोग कनेक्ट रहेंगे तो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकेगा। तो आप लोग कृपया करके ग्रुप वगैरह में भी शेयर कर दीजिएगा। तो दोस्तों जैसे ही कोई नेक्स्ट अपडेट आता है, मिलते हैं नए वीडियो में नए अपडेट के साथ।